हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे माइए 3 के बारें दोस्तो माइए 3 के अंदर दिसंबर महेने का सिक्रूटी पेच अपडेट आच चुका है कैसे आप इसको अपडेट कर सकते हैं और दोस्तो इस अपडेट के साथ साथ आपको क्या क्या चेंजेज द बेल आइकन को प्रेस कर लेजिए क्योंकि मैं ऐसे वीडियो आपके लिए लाता रहता है तो चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूं दोस्तो मैंने अपने इस चैनल पर दो गिववे का रखें दोस्तो और उन गिववे क आएं तो आप सिदे ही अपडेट कर लिजिए और अगर नहीं मिलाएं तो आप फोन की सेटिंग के अंदर जाए और दोस्तों वहां पर आपको सिस्टम अपडेट के अंदर जाना रहेगा और वहां से आपको चेक फोर अपडेट पर क्लिक करना है और दोस्तों आपका जो हैं वो आपके सामने आ जाएगा यह जो अपडेट निकल के आएगा दोस्तों यह होगा 94.4 MB का अपडेट है दोस्तों बहुत ही छोटा अपडेट है दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि इस अपडेट के साथ साथ कोई चेंजेज हुआ होगा एमाइ एटरी में या फिर कोई नया फिचर 8 किया होगा तो मुझे यही लगता है ओंली सीकुरूटी लेवल को ही अपडेट किया गया है इस अपडेट के साथ दोस्तों क्योंकि एंडॉरट क्यू अपडेट के साथ को काफी साधा चेंजेज होंगे इस फोन के अंदर तो मुझे इसा लगता है एमाई ने ओनली सेकुरेटि लेवल अपडेट दिया है और अब बात करते हैं एंडूइट क्यू अपडेट के बारे में दोस्तों तो एमाई एथरी के लिए मैं जब भी शाओमी के कस्टमर के यानि के कस्टमर के से बात करता हूं तो वह भी बताते हें कि WORK IN PROGRESS में है और दोस्तों बताते हैं कि आपको जनवरी से फरवरी महीने के अंदर आपको Android क्यू का अपडेट मिल जाएगा अपने माई एथरी के अंदर दिसंबर तो आपको क्या लग्या लगता है कौन से महीने में आपको Android Q का आपडेट मिलेगा आपने MIA3 के अंदर आप नीचे comment box में जरूर से बताना दोस्तों